कॉंग्रिस छोड़कर हजारों समर्तकों के साथ बीजीपी में सामिन होने वाले केंद्रिय मंत्री जोती रादित्य सिंधिया का बीजीपी में कुनवा छोटा होता जा रहा है उनके समर्तकों के बीज पार्टी छोड़ने की होड़ मच गई है दो दिन पहले सिपूरी के बेजनास सिंघ यादम ने फिर से कॉंग्रिस का हाथ पकड़ लिया है जबकि सिपूरी में ही सिंधिया के करतब ब्यनिस्ट नेता कॉंग्रिस में आने के लिए लोविंग में जुटे हैं बेजना सिंग सिंधिया के साथ कोंग्रेश छोड़कर बीजीपी में गए थे अब कोंग्रेश बेजना सिंग के सारे गुना सिप्पुरी और असोक नगर छेट में पिछड़ा बर के मद्दाताओं को साधने का प्रयास करेगी बताये जाता है कि जोत्तुद्रा सिंधिया के गढ़, गुना, असोक नगर, सिपूरी और गुवालेर में उनके समर तक बीजिपी के दूसरे नेता भी कोंगरेस का हाथ थामने की तयारी में है लेकिन सिंधिया के कठर समर्टक होने की वयाई से फिलाल कॉंग्रिस फुक फुक कर कदम आगे बढ़ा रही है एसे में उनके लिए दरवाज़े नहीं कोले गए हैं लेकिन इतना तेहे कि बड़ी संक्या में कॉंग्रिस में बापसी होगी बहीं सिंधिया के भाच्पम में आने की बये से राजनितिक हासिये पर जा रहे हैं बीजिपी नेता भी कॉंग्रिस के संपर्क में हैं इनमें निर्वाचित जनप्रतिनीजी भी हैं पहीं बीजीपी में ही सिंधिया समर्तोकों के जरिये सिंधिया पर हमले शुरू हो गए है